जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है digital academy classes के इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं वालों के लिए जो विज्ञान पढ़ते हैं उन सभी का जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, उसका महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर लेकर आ गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो से जितने भी क्वेश्चन बताया जाएगा उससे बाहर आप सभी का इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाने वाले हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह वीडियो आप सभी के लिए भौकाल वीडियो सिद्ध होगा, क्योंकि यह वीडियो आप सभी के पूरे जितने भी आज तक हुए हैं पेपर, आप सभी के इसमें पूरे समाहित किए गए हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं समाहित किए गए हैं। इसलिए आप जो digital academy classes channel है, यूट्यूब चैनल है, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर हर एक विषय की आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो जितने भी वीडियो आएगा आप सभी को आपका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, बिना विलंब के हम वीडियो को शुरू करने वाले हैं। बस आप लोग क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए। देखिए, आपका जो चैप्टर फर्स्ट है कक्षा दसवीं वालों के लिए, यूनिट नंबर फर्स्ट जो है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण है, इसका हम बहुविकल्पीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आप लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। देखिए, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन नहीं है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको क्या है, भौतिक परिवर्तन नहीं है, उसको आपको ढूंढना है। यानी भौतिक परिवर्तन नहीं है तो क्या होगा, रासायनिक परिवर्तन होगा। क्या होगा, रासायनिक परिवर्तन होगा। देखिए, पहला ऑप्शन जो है हमारा, जल के क्वथन पर जलवाष्प का बनना। जल के क्वथन पर, यानी जल को आप गर्म करेंगे तो जलवाष्प बन जाएगी। ये क्या है, आपको उस जलवाष्प को आप ठंडा कर लेंगे तो फिर जल नहीं बन जाएगी। तो क्या है प्रश्न जो है हमारा, क्या है, भौतिक परिवर्तन, उसमें पूछा नहीं है, तो ये क्या है हमारा प्रश्न जो है, ये जो ऑप्शन है गलत हो जाएगा। देखिए, दूसरा है बर्फ के गलन पर जल का बनना, यानी बर्फ को जो है आपको गर्म करना है, उसके बाद जल बनेगी। अगर आप जल को फिर और गर्म कर देंगे तो बर्फ नहीं बन जाएगी, तो ये भी ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा। अगला देखिए, जल में लवण का विलय होना। देखिए, जल में लवण का विलय होना, जल में आप लवण डाल दीजिए और उसको फिर कर लीजिए, आप किसी भी विधि से उसको अलग कर सकते हैं, तो ये भी क्या हो जाए, नहीं हो जाएगी। देखिए, अगला, अगर आप लोग दहन कर देते हैं, उसको जला देते हैं, तो आप दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो आपका जो डी नंबर इसका ऑप्शन हो जाएगा, डी नंबर एकदम राइट आंसर हो जाएगा, द्रवित पेट्रोलियम गैस का दहन, इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, इसमें आप लोग डी लगा लीजिएगा। दोस्तों, प्रश्न नंबर टू है, निम्नलिखित अपक्रिया एक उदाहरण है। आपको अपक्रिया दी गई है, इसमें आपको उदाहरण बताना है। देखिए, जो अमोनिया गैस है, इसमें ये ओ टू से क्रिया करती है और एन ओ बनाती है और जल बनाती है। क्या बनाती है, एन ओ और जल बनाती है। दोस्तों, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए यहाँ पर एच था, इस वाले में इसी का अपरूप है, रूप है, इसमें देखिए एच नहीं है। क्या नहीं है? एच नहीं है, यानी हाइड्रोजन का क्या हो रहा है? हाइड्रोजन का त्याग हो रहा है। क्या हो रहा है? हाइड्रोजन का त्याग हो रहा है। और इसमें देखिए इसी वाले में ओ जुड़ गया, यानी ऑक्सीजन का जुड़ रहा है, ऑक्सीजन जुड़ रही है, ऑक्सीजन जुड़ रही है। तो इस अपक्रिया को बोलते हैं, जब ऑक्सीजन का योग होता है तो उस अपक्रिया को बोलते हैं उपचयन अपक्रिया। क्या बोलते हैं? उपचयन अपक्रिया। और देखिए यहाँ पर O2 है, इसमें आगे H जुड़ गया। जब H जुड़ता है, H का जुड़ना, H का जुड़ना क्या होता है दोस्तों? आपको पता होगा, अपचयन अपक्रिया होती है। क्या होती है? अपचयन अपक्रिया। तो जब इन दोनों यहाँ पर जिस अपक्रिया में ये दोनों अपक्रिया होती हैं, जिस अपक्रिया में उपचयन और अपचयन दोनों होती हैं, उस अपक्रिया को हम बोलते हैं क्या? उस अपक्रिया को हम बोलते हैं रेडॉक्स अपक्रिया। क्या बोलते हैं? रेडॉक्स अपक्रिया। तो ये रेडॉक्स अपक्रिया का उदाहरण हो गया। और ध्यान दीजिएगा, रेडॉक्स अपक्रिया का उदाहरण हो गया। और देखिए यहाँ पर ये एन एच था, एन एच था, ओ आया, इसको प्रतिस्थापित कर दिया एच को, तो एन ओ हो गया, यानी यहाँ पर एच की जगह ओ ले लिया। तो एक प्रकार की प्रतिस्थापन भी अपक्रिया है। क्या है? प्रतिस्थापन अपक्रिया भी है। तो क्या हो जाएगी? ये प्रतिस्थापन अपक्रिया है और रेडॉक्स अपक्रिया। देखिए उदाहरण देखिए, आपका जो ऑप्शन दिया है उसमें से हम मिलाते हैं तो आपका जो राइट आंसर होगा उसको आपको बताते हैं। देखिए प्रतिस्थापन अपक्रिया है और रेडॉक्स अपक्रिया है, है। तो देखिए इसमें ऑप्शन पहला और तीसरा सही है। तो इसमें देखिए पहला और तीसरा सी नंबर में आपको ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। प्रश्न नंबर थ्री देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दी हुई अपक्रिया वेग के लिए निम्नलिखित कौन सा सत्य है? मतलब निम्नलिखित अपक्रिया दी गई है, उसमें आपको सत्य कथन बताना है। देखिए अपक्रिया है, इसका आपको सत्य कथन बताना है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट अपक्रिया है, आप ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या है, ये एफ ई है, क्या है, एफ ई है, सॉलिड अवस्था में था, एच टू ओ से क्रिया करी तो F E three O four बना और एच टू ओ बना। इसमें भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए एफ ई था, ये क्या है, ओ इसमें जुड़ गया, एफ ई था ओ जुड़ गया, एफ ई था ओ जुड़ गया, यानी कि ऑक्सीकृत हो गई। आयरन धातु जो थी ऑक्सीकृत हो गई, आयरन धातु क्या है, ऑक्सीकृत हो गई। देखिए पहला ऑप्शन जो इसमें मिल रहा है। दूसरा देखिए एच टू ओ जो है यहाँ पर ओ हट गया, ओ जब हट जाता है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ओ का हटना, यानी ओ का हटना क्या होता है, जब ओ हटता है, जो हमारा ओ हटता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, यानी ऑक्सीजन का त्याग जो है उसको हम बोलते हैं क्या, उसको हम बोलते हैं अपचयन। क्या बोलते हैं, अपचयन, यानी जल जो है अपचयित हो रहा है, जल क्या हो रहा है, अपचयित हो रहा है। पहला और दूसरा एकदम सही मिल रहा है। देखिए अगला देखिए, अगला भी है आपका जो है इसमें राइट आंसर हो सकता है क्या, जल जो है अपचायक रूप में कार्य कर रहा है, क्योंकि अपचयित हो रहा है यानी अपचायक रूप में कार्य कर रहा है, तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल जो है अपचायक रूप में कार्य कर रहा है, तो ये अपचायक नहीं है, ये क्या हो जाएगा, ऑक्सीकारक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑक्सीकारक। ध्यान दीजिएगा, ऑक्सीकारक और अपचायक में आपको मतलब जो है आपको कंफ्यूजन होता होगा, आप ध्यान दीजिए। देखिए इसमें क्या लिखा है, अपचायक। अपचायक का मतलब होता है जिसका, जिसका क्या हो, ऑक्सीकरण हो, जिसका ऑक्सीकरण हो उसे हम बोलते हैं अपचायक। जिसका ऑक्सीकरण हो उसे हम अपचायक बोलते हैं। और ऑक्सीकारक किसे बोलते हैं, जिसका क्या हो जाए, जिसका जो है, जिसका, जिसका अपचयन हो जाए, अपचयन हो जाए उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं ऑक्सीकारक। तो इसमें ध्यान दीजिए एच टू ओ क्या थी, एच टू ओ जो है अपचयित हुई है, अपचयित हुई है तो क्या हो जाएगी, ऑक्सीकारक हो जाएगी। यानी ऑप्शन जो है इसमें, ऑप्शन जो है इसमें आपको मिला लेना है। ऑप्शन जो है ए सही है, ए सही है और ए सही है, यानी पहला दूसरा चौथा। इस आ, इसमें ऑप्शन देखिए पहला सही है, दूसरा सही है, चौथा सही है, तो सी नंबर इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए प्रश्न नंबर चार है, निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम ऊष्माक्षेपी हैं? निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम ऊष्माक्षेपी हैं? देखिए आपको प्रक्रम दिए हैं, इसमें आपको ऊष्माक्षेपी बताना है, यानी जिसमें ऊष्मा निकलती है। ऊष्माक्षेपी का मतलब क्या है, जिसमें ऊष्मा निकलती है, जिसमें ऊष्मा, ऊष्मा निकलती है, जिसमें ऊष्मा निकलती है, क्या हो जाएगी, ऊष्माक्षेपी हो जाएगी। तो इसमें देखिए ऊष्मा किसमें निकल रही है, आप ध्यान दीजिए। देखिए बिना बुझे चूना के साथ आपको जल की अपक्रिया करना है, बिना बुझा चूना के साथ आपको जल की अपक्रिया करना है। तो बिना बुझा चूना होता है कैल्शियम ऑक्साइड, आप जल इसमें डालते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्राप्त होता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्राप्त होता है। एक अम्ल का तनुकरण, जल का वाष्पीकरण, देखिए तनुकरण करेंगे तो आपको नहीं प्राप्त होगा। नहीं, जब अम्ल का आप तनुकरण करते हैं तो इसमें भी आपको ऊर्जा प्राप्त होती है। क्या होती है, ऊष्मा या ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ध्यान दीजिएगा जब भी आप तनुकरण करेंगे तो आपको ऊर्जा मिलेगी। क्या मिलेगी आपको, ऊर्जा मिलेगी। और जल के साथ आप क्रिया करेंगे तो भी आपको ऊर्जा मिलेगी। अगर वाष्पीकरण करते हैं तो आपको नहीं मिलेगी, और ऊर्ध्वपातन करते हैं तो भी आपको नहीं मिलने वाली है। तो देखिए इसमें ऑप्शन जो है आपको ऑप्शन ध्यान देना है, ऑप्शन ध्यान देना है क्या, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, पहला। तो इसमें ऑप्शन के ध्यान दीजिएगा, पहला सही है हमारा और दूसरा सही है, यानी कि पहला और दूसरा ए नंबर में मिल रहा है तो दोनों क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ऊष्मा क्षेपी दोनों अपक्रियाएं हो जाएंगी दोस्तों। प्रश्न नंबर पाँच है, पच्चीस एम एल जलयुक्त ए बी तथा सी रूप में चिन्हित तीन बीकर लिए गए हैं। मान लीजिए ए ए है, ए है, फिर ए बी है, फिर ये सी है, चिन्हित किए गए हैं। ए बी सी बीकरों में कुछ मात्रा क्रमशः एन ए ओ एच है, इसमें एन ए ओ एच है, इसमें कॉपर सल्फेट है और एन ए सी एल मिलाया गया है। यह परीक्षित किया गया कि ए और बी विलयनों के ताप में वृद्धि हो रही है। ए और बी में, ए और बी में क्या है, ताप में वृद्धि हो रही है। ए और बी में क्या है, ताप में वृद्धि, ताप में वृद्धि हो रही है। ताप में क्या हो रही है, वृद्धि। जब भी ताप में वृद्धि हो, जब भी ताप में वृद्धि हो उसे हम बोलते हैं क्या, उसे हम बोलते हैं ऊष्माक्षेपी। क्या बोलते हैं, ऊष्माक्षेपी बोलते हैं। यानी ए और बी क्या है, ऊष्माक्षेपी हो जाएगी। अब सी है, सी का क्या है उसका देख लेते हैं अगले पेज पर। सी में क्या हो रहा है उसमें देखिए, जबकि सी बीकर जो है ताप में कमी है, सी में क्या हो जाएगा, जब ताप में कमी हो जाएगी तो ऊष्मा शोषी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ऊष्मा, ऊष्मा शोषी हो जाएगी, ऊष्मा शोषी, ऊष्मा शोषी हो जाएगी क्योंकि ताप में कमी हो रही है। तो सत्य, सत्य कथन आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए और बी ऊष्माक्षेपी प्रक्रम संपन्न हुआ। जी हाँ, ए और बी में क्या है, ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया संपन्न हुई। और सी में क्या हुआ, ऊष्मा शोषी, तो चौथा इसमें है, यानी वन और चार सही है। वन और चार देखिए किसमें है, वन और चार जो है सी नंबर में आपको मिल जाएगा। कैसे में मिल जाएगा, सी नंबर में। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट और चौथा नंबर। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है छठवां। अम्लीय परमैंगनेट विलयन युक्त एक बीकर में फेरस सल्फेट का तनु विलयन धीरे धीरे मिलाया जाता है। अम्लीय परमैंगनेट जो होता है के एम एन ओ फोर, ये क्या है, पोटेशियम परमैंगनेट है। अगर अम्लीय कर लेंगे तो इसे हटा लीजिए, क्या है, मैग्नेट हो गया। ये क्या है, परमैंगनेट। अम्लीय कर दीजिए, मान लीजिए ऐसे डाल दीजिए, कुछ भी डाल दीजिए। ये क्या है, युक्त बीकर में ferrous sulphate, ferrous sulphate F E S O four को क्या है, मिलाया जाता है धीरे धीरे। हल्के जामुनी रंग का, हल्के जामुनी रंग का विलयन क्षीण होता है, अंततः रंग विलुप्त होता है। और निम्नलिखित में कौन सी अपक्रिया परीक्षण सही है? आप ध्यान दीजिएगा, जो के एम एन ओ फोर है प्रबल ऑक्सीकारक है। क्या है, प्रबल ऑक्सीकारक है, इसको ध्यान दीजिएगा आप। इसके अलावा आप ध्यान दीजिएगा जो के एम एन ओ फोर है एक ऑक्सीकारक है, तो ये ऑप्शन जो है इसमें सही लग रहा है। और देखिए F E S O four ऑक्सीकृत करता है, यानी के एम एन ओ फोर ऑक्सीकारक है तो इसको जो है ऑक्सीकृत कर देगा। तो जो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, छठवें का जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। छठवें क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन जो हो जाएगा सही हो जाएगा। दोस्तों आप लोग अब तक सही बता रहे थे या नहीं बता रहे थे, आप comment बॉक्स में बताइएगा। और आप लोग यह भी बताइएगा कि आप लोग इन सब प्रश्नों में कितने प्रश्न का सही जवाब जो है आप लोग दे चुके थे। देखिए अगला, निम्नलिखित में से कौन सा द्विविस्थापन अपक्रिया है? द्विविस्थापन अपक्रिया आपको बताना है जहाँ पर डबल प्लेसमेंट हो। देखिए यहाँ पर N A two S O four है और B A C L two है।
तो एन ए एस इसको प्रतिस्थापित किया और इसको प्रतिस्थापित किया, यानी इसमें जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, N A two S O four, N A two S O four, B S C L two और बी एस ओ फोर और एन ए सी एल, ये जो है इसका द्विविस्थापन अपक्रिया हो जाएगी। आपको पता होगा द्विविस्थापन अपक्रिया किसे बोलते हैं। और देखिए और भी इसमें है, और आप देख सकते हैं ए वाला चौथा नंबर जो है ए हो जाएगा, यानी दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा देखिए किसमें है, दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा आप ऑप्शन देख सकते हैं। ध्यान दीजिएगा जो चौथा हमारा है ये नहीं हो सकता, क्यों देखिए इसमें सिर्फ एक है तो इसको प्रतिस्थापित कर दिया, लेकिन इसको कौन प्रतिस्थापित कर रहा है भाई, ये क्या है, ये नहीं हो जाएगा, नहीं केवल दूसरा जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, दूसरा जो है केवल दूसरा है, इसमें जो है दूसरा सही हो जाएगा, केवल दूसरा। अगला देखिए, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड के उदासन पर वह स्लेटी क्यों हो जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड होता है, ए जी सी एल जो होता है, या सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में एच न्यू मान लेते हैं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में स्लेटी क्यों हो जाता है, क्योंकि जब ए होता है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ए जी और सी एल में टूट जाता है। ए जी जो होता है यह स्लेटी रंग का होता है, किस रंग का, स्लेटी रंग का होता है, इसलिए स्लेटी हो जाता है। बस पहला नंबर जिसका राइट आंसर हो जाएगा, पहला नंबर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिल्वर क्लोराइड के अपघटन पर सिल्वर बन, बन से बनते हैं, इसलिए क्या है, स्लेटी हो जाते हैं। तो इसमें देख सकते हैं ऑप्शन केवल फर्स्ट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला भी है, नौ नंबर प्रश्न है, कैल्शियम, कैल्शियम ऑक्साइड, ठोस कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अपक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। जो कैल्शियम ऑक्साइड है यानी सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड जो है जल के साथ यानी एच टू ओ के साथ तीव्रता से, तीव्रता से क्या है अपक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, सी ए ओ एच का वोल्टेज बनाता है और साथ में ऊष्मा उत्पन्न होती है। इसमें क्या है, ऊष्मा मुक्त होती है। जब भी आपको ऊष्मा मुक्त हो समझ जाना ऊष्मा क्षेपी अपक्रिया है। क्या है, ऊष्मा क्षेपी अपक्रिया है। नेक्स्ट, इस प्रक्रिया को चूने का बुझना कहते हैं। इस भी प्रक्रिया का जो है चूने का बुझना कहते हैं। इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए कि चूने का बुझना किसे कहते हैं। जब कैल्शियम ऑक्साइड जो है जल के साथ तीव्रता से अपक्रिया करती है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है और साथ में ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को चूने का बुझना कहते हैं। देखिए अगला है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल में घुलकर, जो कैल्शियम ऑक्साइड है, हाइड्रोक्साइड है जल में घुलकर ये क्या है, इस इसका विलयन बनाता है जिसे चूने का पानी कहते हैं। यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है कि इसमें घुलता है, ये जल में घुलता है तो चूने का पानी प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? चूने का पानी, चूने का पानी प्राप्त होता है, यानी विलयन प्राप्त होता है। तो निम्नलिखित में से कौन सी चूने के बुझाने और विलयन बनने की सत्य है? यानी चूना का बुझा जब है तो उसमें छेपी अपक्रिया थी। जब चूना बुझा था तो क्या थी अपक्रिया? ऊष्माक्षेपी। इसमें पानी डाल दिए तो क्या हो गया? ऊष्मा शोषी हो गया, क्योंकि ये पूरी ऊष्मा को अवशोषित कर लिया। तो देखिए इसमें जो है हो जाएगा आपका आंसर जो हो जाएगा, और, और ध्यान दीजिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हुआ लास्ट में। क्या प्राप्त हुआ? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हुआ। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जो पीएच मान होता है वह सात से अधिक होता है। क्यों? क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्रकार का क्षार है। क्या है? एक प्रकार का क्षार है दोस्तों। क्या है? क्षार है, इसलिए इसका जो है पीएच मान जो होता है सात से अधिक होता है। सात से क्या होता है? अधिक होता है, सात से अधिक होता है। तो देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यह एक ऊष्माक्षेपी अपक्रिया है और बी एन विलयन की पीएच मान कितना है? सात से अधिक है, यानी तीसरा और पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा, तीसरा और पहला। तो इसमें आप देखिए ऑप्शन देखिए, आप देख सकते हैं पहला और तीसरा। हम बोल रहे हैं ऊष्माक्षेपी, लेकिन इसमें लिखा ऊष्मा शोषी, तो ये पहला और तीसरा नहीं होगा, दूसरा, दूसरा और तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या दूसरा और तीसरा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी नंबर ध्यान देख सकते हैं, बी नंबर, दूसरा और तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर ऊष्माक्षेपी हो जाएगी, जो पहले चूने को बुझना क्या ऊष्माक्षेपी, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हुआ तो क्या है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपको मैंने बताया कि सात से अधिक होता है इसका पीएच मान। और देखिए दसवां नंबर, यहाँ पर बेरियम लिखा है, क्या लिखा है? बेरियम लिखा है। बेरियम क्लोराइड अमोनियम सल्फेट के साथ अपक्रिया कर बेरियम सल्फेट और अमोनियम क्लोराइड देता है। बेरियम क्लोराइड जो है अमोनियम सल्फेट के अपक्रिया पर बेरियम सल्फेट और अमोनियम क्लोराइड देता है। निम्नलिखित में से अपक्रिया कौन सी सही प्रदर्शित करता है? बेरियम क्लोराइड, यानी इसका सूत्र आगे लिखें तब हम बता पाएंगे। Barium chloride B A C L two, फिर अपक्रिया किससे करा? Ammonium sulphate N H four S O four, ये क्या है? ये हमारा अमोनियम सल्फेट है। इसे अपक्रिया करता है, अपक्रिया हम करा दिए। चलिए अपक्रिया यहाँ पर चिन्ह जो है यहाँ पर लगा देते हैं। तो बेरियम क्या प्राप्त होता है? Barium sulphate B A S O four, barium sulphate, और क्या प्राप्त हुआ? Ammonium chloride plus N H four C L प्राप्त हुआ। अब अपक्रिया आपको बताना है। देखिए आप ध्यान दीजिएगा, बी ए जो है यहाँ पर एन एच फोर जो है इसको प्रतिस्थापित किया तभी N H four C L बना, और सी एल टू को जो है ए प्रतिस्थापित किया तो क्या बना, यहाँ पर हमारा बन गया B A S O four प्राप्त हुआ।
तो यहाँ पर कौन सी अपक्रिया हो जाएगी दोस्तों? आप समझ रहे हैं इसमें अपक्रिया जो है यहाँ पर आप जानते होंगे क्या हो जाएगी, विस्थापन अपक्रिया, द्विविस्थापन अपक्रिया हो जाएगी। क्या हो जाएगी? द्विविस्थापन अपक्रिया। और ध्यान दीजिए इसमें जो B A C L two होता है ये क्या है, जो यहाँ पर बी एस ओ फोर होता है, सॉरी जो हमारा उत्पाद प्राप्त हो रहा है B A S O four, ये क्या है, एक प्रकार का अवक्षेप है। क्या है? अवक्षेप, यानी कि यह क्या है, नीचे तली में मतलब पहुँच जाएगा, ये घुलेगा नहीं है। तो क्या है, अवक्षेप भी निर्माण होता है, यानी अवक्षेप की अपक्रिया है। तो दूसरा और चौथा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, दूसरा और चौथा डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझिए बेरियम क्लोराइड जो है अमोनियम सल्फेट के साथ अपक्रिया करके बेरियम सल्फेट और अमोनियम क्लोराइड देता है। तो आपको बताना है कि कौन सी अपक्रिया है। तो देखिए पहले तो ये द्विविस्थापन अपक्रिया है और जो बी एस फोर प्राप्त हुआ एक प्रकार का अवक्षेप होता है, तो क्या हो जाएगी, अवक्षेपण अपक्रिया और द्विविस्थापन अपक्रिया हो जाएगी। ऑप्शन नंबर आपको मिल जाएगा दूसरा और चौथा, यानी डी नंबर जो इसमें मिल जाएगा राइट आंसर। अगला देख सकते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर है ग्यारहवां, जल का विद्युत अपघटन एक अपघटन अपक्रिया है, यानी जल का आप विद्युत से अपघटन कराएंगे, एच टू ओ है, आप जल अपघटन कराएंगे किससे, इलेक्ट्रिक से, इलेक्ट्रिक हमने लिख दिया, तो आपको अपघटन कराना है, तो किसमें टूटेगा आपको पता होगा, एच टू और ओ टू में टूट जाएगा। और देखिए जल के अपघटन से मुक्त हुई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस का मोलर, यानी आपको इसको बैलेंस करना है और हाइड्रोजन के आगे जो लिखना है उसको और ऑक्सीजन इसके इनका अनुपात बताना है। देखिए एच टू यहाँ पर दो है, यहाँ पर दो है, ये बराबर है। ओ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ओ जो है यहाँ पर क्या है, ओ जो है यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक था, यहाँ पर क्या है दो है, तो यहाँ पर दो से गुणा कर देंगे तो क्या है ये दो हो जाएगी, एच टू क्या हो जाएगी चार हो जाएगी, दो दूनी चार, तो दो है यहाँ पर तो दो दूनी चार। अब आपको इसको इसका अनुपात बताना है, तो इसका आगे कितना लिखा है दो, और इसके आगे क्या लिखा है एक, तो दो अनुपात एक जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, दो अनुपात एक, बी नंबर है आपका राइट आंसर हो जाएगा, दो अनुपात एक। समझ में आया? समझ में आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगला देखिए बारहवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्माशोषी प्रक्रम है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट अपक्रिया होती है ऊष्माशोषी, इसको आप लोग जरूर अटके जाइएगा। देखिए अगला इसमें का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। आपको मैंने बताया कि अगर ऊर्ध्वपातन होगा, मैंने बताया था क्या ऊर्ध्वपातन होगा और क्या वाष्पीकरण होगा, तो आपको ऊर्जा देनी पड़ती है, यानी ऊष्माशोषी होती है। दूसरा और चौथा जो है ऊष्मा शोषी के प्रक्रम हो जाएंगे। और मैंने आपको बताया था कि तनुकरण करेंगे या संघनन करेंगे तो ये हो जाएगी ऊष्मा क्षेपी हो जाएगी, क्या हो जाएगी ऊष्मा क्षेपी हो जाएगी। और मैंने आपको बताया था तनुकरण करेंगे सॉरी ऊर्ध्वपातन और वाष्पीकरण करेंगे तो हो जाएगी ऊष्मा शोषी हो जाएगी। तो इसमें ऑप्शन जो है आपको दूसरा और चौथा लगाना है। तो ऑप्शन नंबर देख सकते हैं इधर जो है आपको नेक्स्ट स्लाइड में मिल रहा है कि डी नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर दूसरा और चौथा। इसका अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करना है, क्या पीडीएफ प्राप्त करना है, पीडीएफ प्राप्त करना है आपको, तो आप टेलीग्राम पर ज्वाइन करके इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर सकते हैं और इसका पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगा। वहाँ पर क्या मिल जाएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगा। और आपको बता दूं मैं कि इसका पीडीएफ तभी अपलोड होगा जब आप जो हैं, जब आप क्या करेंगे, इस वीडियो पर, इस वीडियो पर वन के, वन के यानी एक हज़ार, एक हज़ार लाइक कंप्लीट कर देंगे, तभी आपको जो है इसका पीडीएफ प्राप्त होगा। देखिए तेरहवां प्रश्न जो है, तेरहवां जलीय पोटेशियम आयोडाइड यानी पोटेशियम आयोडाइड जलीय है यानी कि एक्वस है, क्या है, एक्वस है, जलीय पोटेशियम आयोडाइड। क्या है, जलीय लेड नाइट्रेट, जलीय lead nitrate P B N O three के मध्य द्विविस्थापन अपक्रिया से लेड आयोडाइड पीबी आयोडाइड का पीला अवक्षेप बनता है, इसका अवक्षेप प्राप्त होता है। इस प्रक्रिया को करते समय यदि लेड नाइट्रेट उपलब्ध न हो, लेड नाइट्रेट चुक जाए, तो निम्नलिखित में किस लेड नाइट्रेट के स्थान पर प्रयुक्त किया जा सकता है। यानी लेड मान लीजिए चुक गया तो आप लेड, लेड नाइट्रेट के स्थान पर, इसके स्थान पर, इसके स्थान पर किसका आपको उपयोग करना है। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो लेड, पहला ऑप्शन जो है लेड सल्फेट है यानी P B S O four है, दूसरा ऑप्शन लेड एसीटेट है, acetate ion C H three C O O होता है, लेड हो जाएगा पी बी, पी बी हो जाएगा लेड। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इसमें जो है, इसमें हो जाएगा, यहाँ पर टू लग जाएगा, यहाँ पर टू। ध्यान दीजिएगा इसको, अब बहुत इंपॉर्टेंट हम बताने जा रहे हैं ये नियम। देखिए P B S O four जो है एक अविलेय है। देखिए ऑप्शन भी आप देख सकते हैं अविलेय है, क्या है, ऑप्शन भी आप में अविलेय दिया है। तो अविलेय जो होते हैं वो क्या है, पी बी नहीं दे पाते हैं, यानी पी लेड सल्फेट पी बी नहीं दे पाएगा, पी बी नहीं टूट पाएगा, लेकिन जो हमारा लेड एसीटेट है यह टूट जाएगा। और कि, किसी में लेड तो है ही नहीं है, तो क्या है, बी नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान दीजिए क्यों हुआ बी नंबर, आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बी नंबर जो है इसलिए हुआ है क्योंकि P B S O four अविलेय होता है, इसलिए क्या है, अविलेय होने के कारण जो है P B plus two ion में वियोजित नहीं हो पाता है, इसलिए क्या हो जाएगा, लेड एसीटेट इसका राइट आंसर हो जाएगा, लेड एसीटेट। देखिए अगला प्रश्न है, तेल के नमूने को लंबे समय तक ताज़ा बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है। तेल के नमूने को लंबा समय तक आपको ताज़ा बनाए रखना है तो आपकी कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है इसको बताना है।
तो देखिए आपको पता होगा जो हीलियम गैस होती है और क्या हीलियम गैस और जो नाइट्रोजन गैस होती है उसका ही हम उपयोग करते हैं, उसका ही हम उपयोग करते हैं। तो हीलियम और नाइट्रोजन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसको रट लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह आपके MP Board एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। MP Board एग्जाम में क्या है, पूछे जाने वाले हैं। अगला देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह नंबर प्रश्न है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पंद्रह नंबर प्रश्न। ये आपका पंद्रह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अपक्रिया के संदर्भ में सही है। आपको अपक्रिया दी जाएगी यहाँ पर, अभी नहीं है यहाँ पर, मैं यहाँ पर अभी अपलोड करने वाला हूँ आपके सामने ही, ध्यान दीजिएगा इसको। दोस्तों इसको लिखने में जो दिक्कत हो रहा है, ए अपक्रिया उसकी अपक्रिया ए है। ध्यान दीजिएगा पंद्रहवा नंबर की मान लीजिए अपक्रिया है, पंद्रहवा नंबर की अपक्रिया है, टू के सी एल ओ थ्री ऊष्मा दे रहे हैं हम लोग, के सी एल प्राप्त हो रहा है और ओ टू प्राप्त हो रहा है। इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो हम लोग ऊष्मा दे रहे थे तो ऊष्मा शोषी हो जाएगी, और देखिए अपघटित हो रही थी तो अपघटन अपक्रिया हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम उसको ला नहीं पा रहे हैं इसलिए आपको थोड़ा कम समझ में आया होगा, लेकिन आप लोग फिर से देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर के सी एल ओ थ्री है, ऊष्मा हम लोग दे रहे हैं तो के सी एल प्राप्त हो रहा है और ओ टू प्राप्त हो रहा है। तो देख सकते हैं अपघटित हो रहा है, एक पदार्थ अपघटित होकर बी और सी प्राप्त हो रहा है, बी और सी प्राप्त हो रहा है। ए जो है ऊष्मा पाकर बी और सी बना रहा है, यानी क्या अपघटित हो रहा है और प्लस में ऊष्मा दे रहा है, यानी ऊष्मा शोषी है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसमें जो है ऑप्शन हो जाएगा अपघटन अपक्रिया है और ऊष्मा शोषी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलहवां नंबर देखिए, निम्नलिखित प्रक्रम में रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, तो रासायनिक अभिक्रिया बताना है किसमें हो रही है। ध्यान दीजिएगा, एक गैस सिलेंडर में निम्न दाब पर ऑक्सीजन गैस का भंडारण, आप लोग गैस भर देते हैं फिर उसको निकाल देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी एक क्या है भौतिक अपक्रिया है, तो रासायनिक अपक्रिया नहीं है, तो इस ऑप्शन जो है आपका एक गलत हो जाएगा। अगला देखिए वायु का द्रवीकरण, वायु को द्रव कर लीजिए फिर गर्म करके गैस में बदल दीजिए, तो क्या है ये भी गलत हो जाएगा। चीनी की प्याली में खुले पेट्रोल को रखना, अगर आप पेट्रोल को चीनी की प्याली में रख रहे हैं, मान लीजिए पेट्रोल का रख लिए हैं, इसमें पेट्रोल का हमने रख दिया, तो आप गर्म करेंगे, मान लीजिए यहाँ पर कुछ लगा दीजिए, यहाँ पर जाकर इकट्ठा हो जाएगा, फिर क्या कर लीजिए, फिर इसको संग्रहित कर लीजिए, फिर आपको प्राप्त हो जाएगा पेट्रोल, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। देखिए चौथा नंबर जो प्रश्न, इसका ऑप्शन जो है उच्च ताप पर वायु की उपस्थिति में कॉपर तार को गर्म करना, यानी कॉपर है आप वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में गर्म कर देंगे तो कॉपर ऑक्साइड प्राप्त हो जाएगा, जो कि हम कॉपर ऑक्साइड से कॉपर नहीं बना सकते हैं। तो क्या है, हमारी भौतिक अपक्रिया नहीं होगी बल्कि ये रासायनिक अपक्रिया होगी। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए नंबर, चौथा नंबर जो है इसका ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा दोस्तों, चौथा नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न था, इसको भी आप समझ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करना है, आपको समझ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करना है। अगला देखिए सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अपक्रिया में अपक्रिया ताप पर क्रिया कारकों क्रिया फलों की अवस्थाओं के सही संकेतों द्वारा प्रदर्शित की गई है। यानी आपको क्रिया कारकों में यानी संतुलित आपको डायरेक्ट संतुलित अपक्रिया देखना है। क्या संतुलित देखना है? संतुलित देखना है, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर एच टू और ओ टू क्रिया करती है तो एच टू ओ प्राप्त होती है। हाँ प्राप्त होती है भाई। अब एच टू क्या है? लिक्विड है भाई, एच टू गैस होती है, ये क्या है? सरासर गलत है। देखिए फिर यहाँ पर एच टू क्या गैस हो गई, हाँ गैस है। आई टू क्या है? लिक्विड है भाई, आई टू भी गैस है, ये भी ऑप्शन नंबर गलत हो गया। देखिए एच टू गैस है, ओ टू भी गैस है। अब यहाँ पर आपको डायरेक्ट लिक्विड प्राप्त हो रहा है एच टू। देखिए जब गैस गैस मिलेंगे गैस ही तो बनेगा, द्रव तो बनेगा नहीं, तो ये भी ऑप्शन नंबर इसका गलत हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर एच टू और ओ टू, चौथा नंबर ऑप्शन क्या है, जब तीन ठो गलत हो गया तो ई वाला एकदम राइट आंसर हो ही जाए, तो एच टू और ओ टू मिलकर एच टू ओ प्राप्त होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये गैस है, ये भी गैस है, ये भी गैस है, तो ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? D number, H two gas plus O two gas बराबर टू एच टू ओ। अगला देखिए निम्नलिखित अपक्रिया में संयोजन अपक्रिया बताना है। तो मैंने आपको यही बता दिया कि ए, ए है, बी और सी में टूट रहा है तो ए संयोजन अपक्रिया होगी नहीं, क्योंकि जब संयोजन अपक्रिया किसे बोलते हैं, ए और बी मिलकर सी बनाते हैं, तो ए और बी मिलकर सी बना रहे हैं तो इसका राइट आंसर ए वाला हो जाएगा तीसरा, और ए भी सी है, दूसरा और तीसरा राइट आंसर, दूसरा और तीसरा, ए डी, डी नंबर देख सकते हैं, दूसरा और तीसरा राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्न जो है, वीडियो लंबा होने के कारण जो है इसको बी पार्ट टू वीडियो आएगा। क्या पार्ट टू वीडियो आएगा? पार्ट टू वीडियो आएगा जिसमें हम इसका जो है एकदम संपूर्ण तरीके से हल कराने वाले हैं। देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न, चाहे तो आप इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न में उन्नीस नंबर प्रश्न है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर यहाँ पर बीस नंबर प्रश्न आ गया है, बीस नंबर का ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। फिर उसके बाद इक्कीस नंबर प्रश्न आ गया है, इस इक्कीस का ले सकते हैं। फिर उसके बाद बाईस आ गया, बाईस का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। तेईस नंबर है, फिर चौबीस नंबर देख सकते हैं। फिर इसके बाद देखिए पच्चीस नंबर आएगा, पच्चीस नंबर आ गया, चौबीस नंबर के ऑप्शन था शायद, ये पच्चीस नंबर आ गया। सबका हम संपूर्ण हल के साथ बताने वाले हैं दोस्तों। वह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, इसलिए आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। बस जल्द ही आने वाली है, बस आप लोग एक दिन का वेट करिएगा। देखिए इकतीस नंबर का प्रश्न है, देख सकते हैं पूरा एक तरीके से आप लोग को पूरा आंसर मिलने वाला है, ध्यान दीजिएगा, पूरा आंसर मिलेगा।
अगला देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर, फिर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएगा, क्या दीर्घ उत्तरीय आएगा, फिर चालीस नंबर प्रश्न, फिर इकतालीस नंबर क्या होता है, सभी हम आपको बताने वाले, चिंता आप मत करिएगा। देखिए आप पूरा मिल जाएगा इसमें, ये प्रश्न उत्तर आपको बताया गया रासायनिक अपकिरण समीकरण, चौवालीस प्रश्न है, सभी को हम बताने वाले हैं। बस आप पार्ट टू वीडियो को वेट करिएगा, चाहे पार्ट टू बनाना पड़े, चाहे पार्ट थ्री बनाना पड़े, चाहे पार्ट फोर बनाना पड़े, बस हम आपको पूरा वीडियो है इसका जो है पूरा पूरा आंसर देने वाले हैं, पूरा पूरा आंसर देने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप लोग बस हमारे चैनल पर बने रहिए, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बस आपको टेलीग्राम पर जाना है, क्या टेलीग्राम पर जाना है, वहाँ पर आपको अपलोड हो जाएगा। बस आपको लाइक करना है, बस लाइक करेंगे तभी आपको मिलेगा। और शेयर करना है, आपको शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। जो लोग भी टेलीग्राम नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, अब आपको बता रहा हूँ, आपको टेलीग्राम क्या है ऐप डाउनलोड करना है। टेलीग्राम व्हाट्सएप की तरह होता है, उसको डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको सर्च आइकन में जाना है, उसमें लिखना है digital, digital academy, academy classes, digital academy classes आपको सर्च करना है। उसके बाद आपको हमारा लोगो यहाँ पर जो दिख रहा है यहाँ पर आपको मिल जाएगा, उसी को क्या है आपको क्लिक करना है, ज्वाइन करना है, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के धमाकेदार वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।